मुंबई सिर्फ सपनों का शहर माना जाता है। मुंबई को देश की आर्थिक राजधानी भी कहा जाता है। रोजगार की तलाश में उत्तर भारत के लोग ही नहीं बल्कि दूर दूर से भी लोग यहाँ आते हैं। यहाँ रोजगार के लिए भीख का धंधा भी काफ़ी मुनाफों से भरा है। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि यूं तो भीख का धंधा पूरे देश में ही चलता है, लेकिन मुंबई में ये कुछ ज़्यादा ही फलता फूलता दिखाई दे रहा है। हाल ही में मुंबई में एक भिखारी महिला की लाश पुलिस को मिली थी। जानकारी निकालने के बाद मालूम हुआ कि भिखारी महिला तीन ट्रक की मालकिन है और ये ट्रक उसने भीख के पैसों से खरीदे थे। पुलिस प्रशासन के मुताबिक बंगाल, उत्तर प्रदेश, बिहार, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल तक से लोग मुंबई में भीख मांगने आते हैं। भीख के इस धंधे में सबसे ज़्यादा मांग बच्चों की रहती है। भिखारियों के सरगना इन बच्चों का अपहरण या फिर खरीद कर लाते हैं या नवजात बच्चियों की मांग भी ज़्यादा रहती है ताकि बड़े होने पर उनसे वैश्यावृत्ति भी करवाई जाए। जानकारों के मुताबिक भीख में मिले चिल्लरों को ऊंचे दाम में बेच दिया जाता है। ये चिल्लर व्यापारियों को 15 से 20 रुपए बढ़ाकर दी जाती है। मुंबई में रिजर्व बैंक का मुख्यालय होने के कारण यहाँ चिल्लर की कमी नहीं होती, लेकिन उत्तर भारत में चिल्लरों के साथ नए नोटों की भी कमी रहती है, जिसका फायदा उठाकर ये व्यापारी चिल्लरों को और अधिक कीमत पर बेच देते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.